हेलो गाईज असलाम वालेकूम कैसे आप सब उमेद करती हूँ सब अच्छे होंगे तो आज मैं फिर आई हूँ नहीं रेसीपी के साथ हूँ मैं क्या बनाने वाली कितनी सारी कोतमीर ने ना क्योंकि ये सीजन है कोतमीर मतलब ये थंडी के सीजन में कोतमीर बहुत प्यारी बड़ी बड़ी अच्छी लगती है सुंदर सुंदर हरी थी भरी ती राजा के बाग में बाल सकाथे खड़ी बोलो क्या तो आज मैं कोतमीर के साथ कुछ करने वाली हूँ आप लोग के लिए मैं नहीं रेसीपी लेकर आई हूँ मैं क्या रेसीपी लेकर आई हूँ तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ नई रेसिपी कोतमीर वड़ी कोतमीर की मैं वड़ी बनाने वाली हूँ मैंने इसको भाजी के साइस की लाई थी मतलब बड़ी चूड़ी लाई थी अच्छी मैंने इसको अच्छे से तोड़ लियो पत्ते पत्ते जो भी चाहिए इसमें से कौल कॉली कॉली कली ॉस अब इसको अच्छे से धो लूँगि, भो थो के सिनकाती रज़ूए झाले, तो चलो आप लोग भी देखने कैसे बनाती और आप लोग भी जरूर ट्राइ करने। और आपने मेरे चैनल को भी सस्क्राइब नहीं किया है तो तूरंट जाके सस्क्राइब करो लाइक करो मेरी वीडियो को जाधा से जाधा पूरा पानी निकाल लेंगे पानी जरा भी नहीं रखेंगे तो चलो इदर मैं तोड़ी दस बारा को हरी मिर्ची लिए उसको मैं चॉप कर लूँगी चॉपर की मदल से चॉप कर लिए अब उसके अंदर एट करूंगी दो वाटी भरके चने काटा मिडियम साइस की बारिक उससे डालूँगी और यह मेरे पाश स्थोड़ा चावल काटा यह भी दाल दूंगी ठोड़ा सा गहूं काटा मिलाँगी और इदर चॉप में हारी मिर्ची दाल दिए नमक दाल देंगे सुवाद अनुसार दो चमज भरके धनिया पॉडर दाल देंगे एक चमज भरके हल्दी पॉडर एक जीरा पॉडर दाल देंगे चमज देड़ चमज मिर्ची पॉडर दाल देंगे देड़ चमज अधरक लसन का पेस्ट दाल देंग अब इसके अंदर ऑइल डाल के वापीश इसको अच्छे से मैश कर लूँगी एक डोव पना लूँगी वापीश से तो देखी एदर मेरा डोव बन चुका है माशाला गैस के ओपर पानी रख देंगे अभी इसको साइट में रख देते हैं गैस के ओपर मैंने पानी रख दी इस बॉइल हो रहा है उसके और मैं छनी रख दूंगी स्टीम के लिए उसके अपर थोड़ा सा तेल लगा लेंगे पर रात में थोड़ा सा तेल दाल देंगे एक डोव बना लेंगे जो शेप देना वो दे सकते तो मैं इधर रख दूँगी स्टीम करने एक और ले लूँगी पास से दस मिलिट रखेंगे तो मेरा पास गेस पर मैंने रखी हूँ तो यह वेरा हो चुका है बन चुका है बहुत अच्छे से तो देखिए आप इस्टीम पे बहुत अच्छा बन जाता है पास स्टीम कर लेंगे पहले फिर इसको लिकाल लेंगे तो देखिए बहुत अच्छे से बन चुकी है हमारी वड़ी एक और ले लेंगे डो इस पे मैं थोड़ा सा तील लगाऊंगी तील वाला भी बहुत अच्छा लगता है आपको लगाना है लगाऊने तो इसकीप भी क काफी अच्छा हो चुका है तो ये तील वाला भी हमारा हो चुका है वड़ी इसको भी लिकाल लेंगे तो देखिए मेरी हो चुकी है मैं जितना मतब जो साइस की चाहिए वो साइस के अपने ही साब से बनाना तो इधर देखो मेरी डाल भी हो चुकी है माशा अल्ला मैं ने बगार हो रहा है चावल भी बन चुके माशाला तो अभी जो बन चुकी उसको मैं कट करके दिखाती आप लोग को तो देखिए ऐसा कट कर लेंगे कच्छी कहाना है कच्छी खाए मैं तो फ्राइ करूंगी फ्राइच लगती है मस्ते देगो कितनी अच्छे से इसके पीस ह अच्छे से पीस बना लेंगे कट करके जो शेव देना वह दे सकते मैंने सकर प्रॉस कट करके बोड़ा कर लेंगे तैल को वड़ी को fry कर लेंगे यह वही मेरी तील वाली है जो मैंने तील डाली थी चलो डाल भी हो चुकी अभी मैं इसमें fry करूंगी हलका हलका ब्राउन कर लेंगे ज्यादा deep fry नहीं करेंगे shallow fry करेंगे बहुत खाने में टेस्टी लगती है फटाफड बन जाती है सीजन के एसाब से बनाई है आप लोग भी कोद मेरा भी बहुत अच्छी आ रही है मार्किट में तो यह मेरा तील वाला जो मैंने जिस पर तील लगाई थी यह है इसको भी अच्छे से सेख लेंगे वापिस कट कर लेंगे एक और कट करते जा रही है और मैं फ्राइ करते जा रही है तो देखिए वापिस कट कर ली हूँ मैंने तो इधर मेरा और रखावा है मैंको भी सब फ्राइ करना है क्योंकि कच्छी भी अच्छी लगती है ऐसी स्ट्रीम वाली और फ्राइ करेंगे तो एकदम क्रिस्पी हो जाती है तो इधर मेरा हो चुका है माशालला सबको पसंद आई थी बहुत अच्छी बनी थी दुआ में याद रखना अला आफीस आप लोग भी ज़रूर बनाना बहुत अच्छी बनती कोतमीर वड़ी